Take risk in your life, if you won you can lead, if you loss you can guide. अब मुझे कमेंट करके बताना कितने लोगों का इसका मतलब नहीं समझ में आया। फिलहाल आज की क्लास में पढ़ेंगे अनुपात समानुपात, यानी रेशियो और प्रपोर्शन, है ना, यही तो बोलते हैं इंग्लिश में, बट यहाँ इंग्लिश की वो लाइन गायब है क्योंकि हम सिर्फ अनुपात पढ़ेंगे, समानुपात नहीं पढ़ेंगे अभी, ठीक है। अनुपात होता क्या है, नॉर्मली किताबी और लिखावटी भाषा में देख लीजिए, और बाकी आप जो है आसान शब्दों में हमारी भाषा में भी देख लीजिए। अनुपात कहते किसे हैं, यहाँ पे देखना अच्छे से क्या लिखा है। दो समान राशियों की तुलना को जिस सरल रूप में व्यक्त किया जाता है उसे अनुपात कहते हैं। दो समान राशियां, याद रहे कि राशियां समान होना चाहिए, जैसे समान कैटेगरी की समान तरीके की होना चाहिए, जैसे दूध और पानी, ठीक है। दूध और पानी में अनुपात पॉसिबल है, लेकिन अगर हम कहें कि पानी और लोहा, तो भाई साहब ये समान राशियां नहीं है, ये लिक्विड है, ये क्या है, ठोस है, सॉलिड है। समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, एक जैसे, जैसे कक्षा में पढ़ने वाले लड़के और लड़कियों की संख्या में अनुपात, मेरी बात समझ पा रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूं? दूध और पानी का अनुपात, और एक बच्चे ने एक घंटे ganit पढ़ा और एक घंटे जो है विज्ञान पढ़ा, तो इनका दोनों का अनुपात बताओ, रेशियो क्या होगा? या दो घंटे ganit पढ़ा, एक घंटे विज्ञान पढ़ा, मतलब एक जैसी चीजें होनी चाहिए। आप इतना समझ लो एक लाइन में बस, बिल्कुल अलग नहीं होनी चाहिए, इतना तो आप समझ ही पा रहे हो। फिलहाल कहीं परिभाषा लिखा नहीं जाता, मेन टॉपिक पे और पॉइंट पे चलते हैं। इसमें कुछ उससे संबंधित बातें भी लिखी गई हैं, आप उन्हें पढ़ सकते हैं। अनुपात को इस फलाने वाले चिन्ह से दिखाते हैं, मतलब बिंदी दूठी लगाते हैं, एक बिंदी इधर है, एक इधर नीचे, सीधे पे सीधे, ठीक है। और आगे इनका कोई मात्रक नहीं होता है, ठीक है, बात समझ रहे हो ना। समान राशियों में अनुपात नहीं होता है, मतलब असमान राशियों में नहीं होता। सजातीय राशियों के संबंध को उनका अनुपात कहते हैं। उदाहरण के लिए दूध और पानी का अनुपात, कक्षा में लड़के लड़कियों की संख्या का अनुपात, ऐसे अनुपात संभव नहीं है जैसे मैदान में घूम रहे जानवरों और बादल के बीच अनुपात, क्योंकि ये सजातीय राशियां नहीं है। सजातीय राशियां मतलब आप समझते हो, मैं ऑलरेडी आपको पढ़ाया हूं। एक चीज और, अगर कोई ऐसे लिखा है तीन अनुपात चार, तो इसका मतलब होता है तीन बटा चार, या इसी चीज को हम थ्री डिवाइड बाई फोर भी लिख सकते हैं। इसमें किसी को कोई डाउट और दिक्कत नहीं ना? बढ़िया है, मस्त है। आइए, आ, ये तो आप सभी जान ही रहे हो, यहाँ पे जो चीजें हैं अनुपात के संबंध में, अनुपात का अपना कोई मात्रक नहीं होता है।
अनुपात का कोई भी मात्रक नहीं होता। जैसे मान लीजिए अगर हम दूध ले लें तो दूध को अक्सर आपने सुना होगा इसका मात्रक क्या होता है, लीटर में नापते हैं। जो स्टैंडर्ड मात्रक होता है लीटर होता है, बाकी आप एमएल में नाप लो, किलो लीटर में नाप लो, गैलन वैलन, वो सब अलग चीजें हैं, ठीक है। हम्म? जैसे अगर लंबाई ले लें तो लंबाई आप कहोगे कि भैया जो है हमारे यहाँ फलाने के द्वारे बैठी पेड़ है जिसकी लंबाई दस मीटर है, तो लंबाई का भी अपना एक स्टैंडर्ड मात्रक है। क्या है? एक स्टैंडर्ड मात्रक है, ठीक है। मीटर, क्या है? मीटर। वैसे कोई चीज अगर वजन वाला है, मान लीजिए कि चलो आटा हो गया, चावल हो गया, दाल हो गया, तो आप देखोगे अक्सर ये केजी में तौला जाता है। ये इनका क्या है, मानक मात्रक सभी क्या है जो मैंने आपको दिखाया। उसी तरीके से अनुपात यानी रेशियो का कोई मात्रक नहीं होता है कि भैया दस किलो अनुपात, नहीं पांच किलो अनुपात। जैसे मैंने लिख लिया एक अनुपात दो, तो ये एक अनुपात दो है बस, इसमें कोई मतलब मात्रक नहीं होता है कि एक अनुपात दो लीटर, नहीं, ऐसा कुछ होता नहीं, इसका कोई भी मात्रक नहीं होता, बस इतना जान लो, ठीक है। आगे, अनुपात केवल दो सजातीय राशियों के परिणामों में ही होता है, विजातीय राशियों में नहीं होता। यदि अनुपात के दोनों पक्षों में एक ही संख्या से गुना या भाग कर दिया जाए तो अनुपात में कोई प्रकार का परिवर्तन भी नहीं होता है। जैसे आ, इसी को लिखा रहने देते तो अच्छा रहता। किसी एक समान संख्या से गुणा या भाग कर दें, मान लीजिए हमने दोनों को क्या किया, आठ से गुणा कर दिया, तो ये आठ हो गया, ये कितना हो गया, सोलह हो गया। तो अनुपात के मान पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। कैसे नहीं पड़ता है? इनको हम फिर से आठ से डिवाइड कर सकते हैं, फिर से ये पुराने उसी दिन लौट में आएंगे, हाँ, इनके फिर से पुराने दिन लौट आएंगे। समझ गए? अगर हम अनुपात को किसी निश्चित संख्या से भाग कर दें तब भी इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मान लीजिए कि हम इन सबको पांच से भाग कर दें, हाँ, पांच से भाग कर दें, तो पांच से भाग कर देंगे तो तीन बटा पांच हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, दो बटा पांच। इनके मान पर कोई प्रकार का फर्क नहीं पड़ेगा। या फिर आपको ये थोड़ा सा कम समझ में आ रहा होगा, ये कम समझदारी वाली चीज है, समझदारी वाली चीज देख लो। मान लीजिए कि मैंने लिख दिया चलो दस और अनुपाते लिख दिया पचास। अब इन सभी को हमने क्या किया भाई साहब, भाग कर दिया किससे, चलो मान लो दो से, ठीक है। तो ये आ गया पांच और ये आ गया पच्चीस। बात समझ रहे हो? कहते हैं गुणा या भाग करने पर इनके मान पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप कहोगे काहे नहीं पड़ा, वो तो दस पचास था, पाँच पच्चीस हो गया, फर्क पड़ा नहीं। भाई साहब मैंने भाग किया है ना, किससे, दो से किया है ना, तुम फिर दो से गुणा कर लो ना, फिर वही आ जाएगा। मतलब कुछ बदलता नहीं है, ये इधर से उधर, उधर से उधर हो सकता है, पॉसिबल है, ठीक है। आगे, मात्रक वाली राशियों को अनुपात में बदलने के लिए अनुपात के मात्रकों का समान होना अति आवश्यक है। अलग अलग मात्रक में अगर है राशियाँ तो उनका अनुपात नहीं ज्ञात किया जा सकता। जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं कहूँ कि तीन रुपया व पचहत्तर पैसा में अनुपात बताओ तो इनका अनुपात पॉसिबल नहीं है जब तक ये दोनों राशियाँ या तो रुपया में हो या तो पैसा में हो। समझ रहे हो? अगला ये डी वाले की बात बता रहा हूँ कि अनुपात निकालने के लिए दी गई राशियाँ एक समान मात्रक में होना अति आवश्यक है अलग अलग नहीं होना चाहिए। ठीक है? तो तीन रुपया में क्या होगा? एक रुपया में सौ पैसा, तीन रुपया में तीन सौ पैसा और ये है पचहत्तर पैसा। ये ऐसा करके आप रेशियो निकाल सकते हो। पचहत्तर से तीन सौ को डिवाइड कर सकते हो क्या? करके देखो। अब पचहत्तर दूना होता है डेढ़ सौ। पचहत्तर का चार से गुणा करो, चार पंचे बीस, चार फतेह अट्ठाईस, दो तीस, चार आएगा। आप इन्हें ऐसे लिख लो, थोड़ा इतना गंदा लिखने की क्या ज़रूरत है भाई? ऐसे लिखो समझने के लिए, इनको डिवाइड करो वन और इनको फोर। सो आप कह सकते हो फोर और वन का क्या आएगा, रेशियो आएगा। बात समझ में आई ना? देखो छोटी छोटी चीज़ें हैं, बहुत बड़ी हो जाती हैं, इनको एक्सप्लेन करूँ तो लंबा हो जाता है। पहला वाला सवाल बताइए, कह रहा कि अनुपात ज्ञात कीजिए एक रुपया अस्सी पैसा में। भाई साहब एक रुपया और अस्सी पैसा, एक चीज देखो तो दोनों अलग अलग राशियाँ हैं, इनका मात्रक अलग अलग है, तो जब तक ये एक समान राशि में नहीं आएँगी तब तक इनका अनुपात संभव नहीं है। तो ये क्या हो गया, सौ पैसा और ये अस्सी पैसा। अब इनका आप रेशियो कर सकते हो, ठीक है, सौ और ये कितना, अस्सी, डन। अब इनको आप डिवाइड करो, किससे, चाहे जिससे डिवाइड कर लो, पाँच से कर लो, पाँच दूना दस, पाँच से कर लो, पाँच एक कम पाँच, पाँच छंग तीस। बट ये ऐसे सही भी नहीं है जो हम कर रहे हैं, क्यों? हम इनका दोनों राशियों का अगर एच सी एफ लेके एक बार में डिवाइड करें तो हमें बार बार नहीं करना पड़ेगा। कैसे? इनका एच सी एफ देखो दस होगा, दस दहम सौ, नहीं दस नहीं होगा, बीस होगा, हाँ बीस से बड़ा नहीं हो सकता, बीस पंचे सौ और बीस चौक अस्सी। देखो पाँच अनुपात चार आ गया फाइनल में, यानी इसका जो रेशियो आया कितने का आया, पाँच चार का आया। किसी को कोई परेशानी नहीं ना? ये सब समझने वाली चीजें हैं। अगर मैं इनको वीडियो बनाऊं ऐसे पढ़ाता रहूं तो बहुत लंबा भी हो सकता है ये। इसका एक और पार्ट मैं बनाऊंगा, उसमें आपको और ज़्यादा डीपली एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है तो आप लोग देखते नहीं हो, बड़ी दुख की बात है। ये सीरीज के वीडियो बड़े बड़े आए एक एक दो दो घंटे के, लेकिन आप लोग ज़्यादा ना देखते हो ना, दिक्कत ये है।
तो इसका अगले पार्ट में मैं इन सबको करूँगा और आगे भी अभी कम से कम दस क्वेश्चन है, वो सब मैं बताऊँगा, ठीक है? और ऐसे भी छात्र जो पढ़ाई को लेकर सीरियस हैं, प्यारे साथियों, ये दस तारीख से न्यू बैच आया है PVR study ऐप के अंदर, सत्रह तारीख तक इसमें ऑफ़र की डेट है। दी गई इस अमाउंट में आपको दोबारा ये कोर्स नहीं मिलने वाला है। ये फीचर कुछ नाम मात्र के लिखे गए हैं। एक लाइन में समझ लीजिए, जिनको गणित में कुछ भी नहीं आता और वास्तव में सीखना चाहते हैं, वो आज ही PVR study ऐप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करें गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से, और पढ़ाई को अपना जारी रखें, जिससे आप बिल्कुल मस्त तरीके से पढ़ पाएँ और घर बैठे सीख पाएँ। मिलता हूँ फिर अगली क्लास में, अगले वीडियो में 68 नंबर में। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए जुड़े हैं तो, जिससे कि हम आपको दोबारा दर्शन दे सकें।